नमश्कर स्टूटेंट्स, हम CMEME202 सब्जेक कोड की श्रंकला में फ्लोड मेकनिक से वह मशीन के लिए हाइड्रो काइनेटिक्स पार्ट वन का अध्यान कर चुके थे इसके अंतरगत हमने अब तक विभिन प्रकार की उर्जाएं कितनी होती हैं उनसे हेड्स किस प्रकार अध्यान कर लिया था अब बर्नोली प्रमे की अगली एप्लिकेशन है उरिफिस मीटर औरिफिस मीटर के लिए ये चितर देखिए आप सबसे पहले इसमें दिखाया गया है कि एक pipeline है D1 diameter की pipeline उसके अंदर center में हमने एक plate लगाई है upstream से downstream के बीच में आप देख रहे हैं जहां पर बिंदू संक्या दो लिकर dash वाली line लगी हुई है उससे जस पहले एक plate है इस plate के center में छिदर है इस plate को हम orifice plate के नाम से जानते है देखिए तीन बातें यहां पर उभर करके आती है ऐसी plate जिसमें छिदर होता है और orifice का कायरे करता है वो orifice plate होती है ऐसी अवस्ता में यह है छिदर orifice के नाम से जाना जाता है तसा जब orifice plate को किसी pipeline के setup में लगा करके discharge measurement के लिए काम में लिया जाता है तो इस setup को orifice meter कहते है अब for calculating the discharge हम लोगों ने एक YouTube differential manometer जिसके अंदर mercury भरा हुआ है दो बिंदों पर tapping के रूप में attach किया है इसका जो प्रथम सिरा हमने लिया है वो upstream में कहीं पर भी ले सकते हैं और दुतिय सिरा हमने कहां पर लिया है जो orifice plate है जब उससे flow निकलेगा उसके center से तो उससे कुछ दूरी पर जहां पर हमने D2 शो किया हुआ है ये lowest cross sectional area for the setup होगा जिसे हम Vena Contractor के नाम से जानेंगे इस बिंदू पर हमने second बिंदू को मापित किया है और इस प्रकार से ये complete setup ready हो गया मारे पास orifice meter द्वारा discharge measurement के लिए ये देखिए इस वाले चेत्र में ज़्यादा अच्छी तरीके से हम समझ सकते हैं pipeline है pipeline में उपर दो pressure tapping's दिखा रखी है 1 और 2 A1 area के diameter से water flow होता हुआ आ रहा है और वो orifice plate आप देख रहे हैं orifice plate के दो bevel angles है जहाँ पर A0 शो किया हुआ है A0 मतलब orifice plate का area और उससे कुछ दूरी पर एक area create हो रहा है A2 जो की A0 से भी छोटा है least cross sectional area of the flow है और उसको vena contractor के नाम से जानते हैं इस प्रकार से मारे पास इस पूरे setup में तीन तरीके के area हैं A1 at entry section A0 at orifice plate section and A2 the lowest cross sectional area of the flow अब हम इस setup पर apply करेंगे बिंदू 1 और 2 के मध्य Bernoulli प्रमे क्योंकि orifice meter Bernoulli प्रमे पर आधा रहता है तो बिंदू 1 के लिए P1 by omega प्लस P1 square upon 2G प्लस Z1 बिंदू 2 के लिए P2 by omega प्लस V2 square upon 2G प्लस Z2 अब P1 by omega प्लस Z1 वाली terms को एक साइड रख लेंगे हम और V वाली terms को दूसरी तरफ रख देंगे V2 square मैनस V1 square upon 2G को cumulative रूप से हम H के बराबर रख देंगे head difference के तो इस प्रकार से final equation हमारे पास आएगी V2 square मैनस V1 square upon 2G बराबर H या इसको समाने शब्दों में कह सकते हैं V2 square मैनस V1 square बराबर 2GH इतना calculate करने के बाद में फिर हम V2 को calculate करेंगे V2 हो जाएगा under root of V1 square प्लस 2GH यह हमारे पास में equation आएगी अब हम जब continuity equation सांतत्य समी करन को सोचेंगे तो A1 V1 बराबर A2 V2 और एक नया coefficient इंडिडियूस होगा CC बराबर A2 upon A0 मतलब least cross-sectional area of the flow divided by the next higher cross-sectional area of the flow A2 upon A0 इससे A2 कमाना जाएगा A0 CC और A1 V1 बराबर A0 CC V2 यह relation हमारे पास create होजाएगा A1 V1 बराबर A2 V2 की equation से और V1 बराबर A0 upon A1 V2 CC यह value उठा के हम put कर देंगे उपरवाल equation में जिसमें V2 कमान था V1 square plus 2GH under root इसमें put करने के बाद में यहाँ पर हमारे पास जो velocity है यह velocity की equation बनी है यह basically theoretical velocity की equation है हम इसको actual velocity की equation में convert करने के लिए और फिर दोनों तरफ square ले लेंगे और square करने पर under root का sign हट जाएगा right hand side से अब इसको solve करेंगे हम तो solve करने पर V2 वाली terms के लिए value calculate करेंगे value calculate हो क्या जाएगी अब इसमें जहां जहां पर CC और CV का multiplication लिखा हुआ है उसको सम्मिलित रूप से CD coefficient of discharge रख देंगे और इस प्रकार से हमारे पास V2 का final man आ जाएगा इस V2 के final man को A2 से multiply करने पर A2 V2 A2 V2 सम्मिलित रूप से Q मतलब निस्चारण यह discharge को represent करेंगे तो हमारे पास value आएगी Q बराबर A0 CCCV under root 2GH divided by 1 minus A0 square upon A1 square CD square यह value हमारे पास में आ जाएगी अब हम कुछ इसमें देखें क्या महत्पून पर नाम आएंगे औरिफिस मीटर के यह भी वेंचूरी की तरह दाबंतर की सिद्धान्त पर कारे करता है यह एक तरह की plate होती है औरिफिस का अर्थ छिदर होता है इसके केंदर में pipe के संकेंदरी एक शिदर होता है बिल्कुल ठीक है plate की मुटाई pipe के व्यास की 0.05 गुना होती है इसमें जो बेवल एंगल होता है वो 32, 45 डिगरी होता है तता विभिन consideration D1 के respect में लिए जाते हैं इस प्रकार से venturimeter द्वारा हमने यहाँ पर discharge का मान ग्याद अब इसी श्रंकला में हम आगे देखेंगे कि यह chapter की theory हमारी complete हो चुकी है अब हम venturimeter संबंधी कुछ numericals देखेंगे इसमें देखेंगे आप सबसे पहले एक venturimeter है जिसका mapan है 40 x 20 cm² mercury manometer लगा है इसमें मतलब जो differential manometer है उसमें mercury भरा हुआ है और उसकी reading 25 cm है मतलब h का मान है h dash का मान 25 cm coefficient of meter is 0.98 and the constant also find the constant of meter जो meter का coefficient है उसकी value 0.98 है तो अभी हम देखेंगे कि meter का coefficient क्या होता है और फिर constant of meter हमको calculate करना है तो यह देखें फॉर्मूला है मेरे पास q बराबर c d a1 a2 under root of a1 square minus a2 square under root 2gh इसमें a1 का मान निकालेंगे हम pi by 4 d1 square से और a2 का मान pi by 4 d2 square से meter के अंदर निकालेंगे meter square के अंदर और यह एक फॉर्मूला है h बराबर h dash sm upon sf minus 1 इसमें जो sm है वो mercury की specific gravity है और sf है वो fluid की specific gravity है इसका ratio minus 1 इसको लेकर के h का मान भी calculate कर लेंगे in terms of meter of water में अब जो हमारे पास में एक constant बनेगा k बराबर a1 a2 under root of a1 square minus a2 square under root 2g इसमें a1 a2 की value हमने उपर calculate किये pi by 4 d1 square d2 square से उसको रख देंगे यह factor हमारे पास venture meter का constant कहलाएगा यह venture meter अचर के नाम से जाना जाएगा अब final formula of discharge calculation में q बराबर cd k under root 2gh under root h यह रखेंगे हम तो cd k under root h इस value को solve करने पर मारे पास meter cube पर second में q कमान calculate होके आ जाएगा इसको liter प्रति second में यदि हम convert करना चाहते हैं तो 1000 से multiply करतेंगे तो liter प्रति second में हो जाएगा यह मारे पास next numerical है जिसमें venture meter का size 115 to 75 mm है और 150 mm वाले pipe के अंदर 0.9 specific gravity का fluid flow हो रहा है mercury का differential value meter लगा हुआ है और हमें इसका discharge calculate करना है इसके लिए देखिए सबसे पहले हम d1 और d2 की साहता से a1, a2 calculate कर लेंगे फिर cd हमें 0.97 दिया गया है नहीं दिया गया है तो हम अधियूम कर लेंगे और h- हमें 175 mm of mercury दिया गया है इसकी साहता से हम h का calculation करेंगे तो a1 आएगा 0.0176 m2, a2 आएगा 0.00441 m2 और h का माना आएगा 2.49 m फिर इस सभी formula हम discharge के equation में रख देंगे और उससे calculate होने पर q का माना में प्राप्त होगा 0.03071 m3 पर second इसको जब हम thousand से multiply कर देंगे तो हमारे पास लीटर प्रति सेकेंड में discharge का मान आजाएगा इस प्राकार से यह दो numerical हैं इस हमारे वीडियो लेक्चर में इतना ही धन्यवाद कि वी प्राप bां आजाएगा से प्रृ सन्यवारे दुखे आजाएगा